Basic Education में आपको एक दो फिर खुश आमदीद कहते हैं। एक नई वीडियो के साथ, एक नए टॉपिक के साथ हम हाजिर हुए हैं। जैसे कि आपको पता है, अगर आप हमारी वीडियोस को कंटिन्यूसली देख रहे हैं तो हमने टेंसेस की एक सीरीज स्टार्ट की हुई है, जो कि आज हमारे टेंसेस की नौवीं वीडियो है। मीन्स के फ्यूचर की आज पहली वीडियो है। इससे पहले हम प्रेजेंट एंड पास्ट उसके सारे टेंसेस को कवर कर चुके हैं। उसमें कुछ इजी टेक्निक हमने आपसे शेयर की थी, ताकि आप जब टेंसेस को लर्न करते हैं या फिर इंग्लिश ग्रामर को लर्न करते हैं तो आपको किसी तरह की कोई डिफ़िकल्टी ना आए। तो बढ़ते हैं आज के लेक्चर की तरफ। इससे पहले कि हम आज का लेक्चर स्टार्ट करें, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करें और इसको लाइक ज़रूर करें। और अगर आपको कुछ अच्छा लगता है या फिर आप हमें कोई सजेशन देना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में जाके आप हमें ज़रूर अपना फीडबैक दें, ताकि हम अपनी परफॉर्मेंस को बेस्ट कर सकें और हम और आप मिलकर अपनी और अपने बच्चों की लर्निंग को आसान बना सकें। चलिए आज स्टार्ट करते हैं। आपको पता है कि जब भी हमने टेंस की वीडियो बनाते हैं तो उससे पहले प्रीवियस की रिवीजन ज़रूर करते हैं। तो पहले थोड़ा रिवाइज करते हैं, फिर इसके बाद आज के टेंस की तरफ आते हैं। टेंसेस की थ्री टाइप होती हैं, प्रेजेंट है, पास्ट है, फ्यूचर है। प्रेजेंट के भी आगे फर्दर फोर टाइप्स हैं, present indefinite, present continuous, present perfect and present perfect continuous tense. हमने ये चारों की कवर कर ली हुई हैं। फिर है पास्ट की, पास्ट की फर्दर फोर टाइप्स है, सेम सबकी इक्वल है, लेकिन शुरू पे सिर्फ उसके ज़माने के लिहाज से, उसके टेंस के लिहाज से हम उसको उसका नाम देकर उसके अकॉर्डिंग टेंसेस की प्रैक्टिस करते हैं, सेंटेंसेस को उसके अकॉर्डिंग बनाते हैं। पास्ट है, पास्ट के भी आगे फर्दर फोर टाइप्स हैं, पास्ट इंडेफिनेट है, past continuous, past perfect and past perfect continuous tense है। फ्यूचर की फर्दर फोर टाइप्स होती हैं, future indefinite, future continuous, future perfect and future perfect continuous tense. और इस तरह से ये ट्वेल्व टेंसेस बनते हैं। रिवीजन करते हैं इनके स्ट्रक्चर की। प्रेजेंट इंडेफिनेट, प्रेजेंट इंडेफिनेट का स्ट्रक्चर है, सब्जेक्ट आता है, वर्ब की पहली फॉर्म आता है, उसके साथ एस या एस का इजाफा, लास्ट पे ऑब्जेक्ट आता है। अब किसके साथ हम ही she it का इजाफा करेंगे? इसमें हेल्पिंग वर्ब do और डज इस्तेमाल होते हैं इंट्रोगेटिव में, do not does not जो है वो नेगेटिव में इस्तेमाल होते हैं। ही she it या नाउन हो तो उसके साथ वर्ब की पहली फॉर्म के साथ ऐसे या एस लगाएंगे। आई वी दे यू हो तो फर्स्ट फॉर्म लगाएंगे। ऐसे ही प्रेजेंट कंटिन्यूस है, प्रेजेंट कंटिन्यूस का स्ट्रक्चर है, सब्जेक्ट आता है, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब आता है, फिर पहली फॉर्म के साथ I N G का इजाफा करते हैं, लास्ट पे ऑब्जेक्ट आता है। हेल्पिंग वर्ब इसमें होते हैं इज आर एम होता है, ही she it या नाउन हो तो उसके साथ इज आता है, आई हो तो उसके साथ एम आता है, यू हो दे हो वी हो तो उसके साथ आर आता है। आगे है जी प्रेजेंट परफेक्ट, सब्जेक्ट आता है, हेल्पिंग वर्ब आता है, वर्ब की तीसरी फॉर्म आती है, लास्ट पे ऑब्जेक्ट आता है। हेल्पिंग वर्ब इसमें हैज़ और हैव होते हैं, किसके साथ हैज़ और किसके साथ हैव लगाते हैं ये देखते हैं।
ही she it या सिंगल नाउन हो तो उसके साथ हैज़ लगाते हैं, आई वी दे यू हो तो उसके साथ हैव लगाते हैं। फिर है जी प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस, ये लास्ट प्रेजेंट का टेंस है। सब्जेक्ट आता है, हेल्पिंग वर्ब आता है, वर्ब की पहली फॉर्म आती है, साथ में आईएनजी का इजाफा आता है। और वक्त के हिसाब से, क्योंकि परफेक्ट कंटिन्यूस जितने भी टेंसेज हैं सब में टाइम का जो है वो हमें जिक्र मिलता है, तो उसको टाइम को देखते हुए हमने जो हेल्पिंग वर्ब इस्तेमाल करते हैं वो सिंस और फॉर हैं। और हेल्पिंग वर्ब इसमें हैज़ बीन और हैव बीन है, लेकिन टाइम के हिसाब से इसके helping verb since and for हैं। सिंस हम लगाते हैं जो फिक्स टाइम हमें पता होता है उसका, जैसे ईयर्स होते हैं 2019, 99, 90, 62 and this and that, January February जो भी मंथ का जिक्र आएगा। अगर डेज़ का जिक्र आएगा जैसे Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday, fix time आएगा three M P M, four o'clock, three o'clock, two o'clock, morning evening afternoon. अगर ये फिक्स टाइम आएंगे तो उनके साथ हम सिंस लगाएंगे, लेकिन अगर फिक्स, फिक्स, फिक्स टाइम की जगह आता है कई घंटे, कई महीने, पिछले दो, दो घंटों से, पाँच घंटों से, तो इसका हमें बिल्कुल नहीं पता, वहाँ पर हम फॉर लगाते हैं। ये फर्स्ट के प्रेजेंट के जो थे वो टेंसेस थे। अब स्टार्ट करते हैं पास्ट का। Past indefinite tense. Past indefinite tense का क्या स्ट्रक्चर है? सब्जेक्ट होता है, वर्ब की दूसरी फॉर्म होती है, साथ उसके बाद ऑब्जेक्ट आता है। और इसकी मैंने आपको निशानी बताई थी कि ये तरतीब के हिसाब से दूसरा ज़माना है, यानी पास्ट है, तो पास्ट का जो है उसमें वर्ब की दूसरी फॉर्म हमने लगानी है। ये आपने इसकी दूसरी, इसकी फिगर के हिसाब, इसके सीक्वेंस के हिसाब से आपने इसको याद रखना है कि यहाँ पर जब पास्ट इंडेफिनिट यानी दूसरा ज़माना शुरू हो जाता है तो उसमें उसके पहले टेंस में दूसरी फॉर्म का इस्तेमाल करेंगे। और सिर्फ इसमें दूसरी फॉर्म इस्तेमाल होती है, बाकी सब में अगर थर्ड इस्तेमाल होती है, गुजरा हुआ ज़माना तो उसमें थर्ड इस्तेमाल होती है, अगर कंटिन्यूस है तो उसमें पहली फॉर्म के साथ हम I N G का इजाफा करते हैं, लेकिन सिर्फ इसमें इंडेफिनेट में सेकंड फॉर्म का इस्तेमाल होता है। इसका स्ट्रक्चर क्या होता है? सब्जेक्ट है, सेकंड फॉर्म है और ऑब्जेक्ट है। हेल्पिंग वर्ब इसमें डिड और did not होते हैं, यानी इसमें I we they you he she it सबके साथ डिड का इस्तेमाल होता है। फिर इससे आगे है जी present continuous tense. Present continuous tense इसका स्ट्रक्चर है, सब्जेक्ट आता है, हेल्पिंग वर्ब आता है, वर्ब की पहली फॉर्म के साथ I N G का इजाफा करते हैं, लास्ट पे ऑब्जेक्ट होता है। हेल्पिंग वर्ब इसमें कौन से होते हैं? वॉज एंड वर होता है। वाज और वर आप किसके साथ लगाएंगे? ही she it noun हो तो उसके साथ वाज लगाएंगे, आई वी दे यू हो तो उसके साथ वर लगाएंगे। इसके बाद है जी past perfect tense. Past perfect में क्या है जी? सब्जेक्ट आता है, हेल्पिंग वर्ब आता है, वर्ब की तीसरी फॉर्म आती है, लास्ट पे ऑब्जेक्ट आता है। हेल्पिंग वर्ब इसमें हैड इस्तेमाल होगा और हैड not इस्तेमाल होगा। आ, इसमें भी I we they you he she it सब के साथ हम हैड ही लगाएंगे। इंट्रोगेटिव में हैड लगाएंगे और अगर नेगेटिव बना रहे हैं तो हैड not का इस्तेमाल करेंगे। ये था past perfect tense.
फिर इसके बाद है जी पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस। इसमें सब्जेक्ट आएगा, हेल्पिंग वर्ब आएगा और चूँकि कंटिन्यूस है तो वर्ब की पहली फॉर्म के साथ आईएनजी का इजाफा करेंगे। टाइम हमने पीछे जिक्र किया, प्रेजेंट में टाइम होता है और उसके बाद ऑब्जेक्ट आता है। हेल्पिंग वर्ब इसमें हैड बीन, क्योंकि हमने पास्ट है तो पास्ट के हिसाब से हैड लगेगा, लेकिन वक्त के साथ जो है वो हम हैड बीन, जो टेंसेस जहाँ पे परफेक्ट कंटिन्यूस है तो उसमें हेल्पिंग वर्ब हैड बीन आएगा। टाइम जो है वही सिंस और फॉर का इस्तेमाल करेंगे। ये सीरीज थी पास्ट की। आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं future. Future indefinite tense. Subject आता है इसमें, हेल्पिंग वर्ब आता है, फर्स्ट फॉर्म आती है और लास्ट पे ऑब्जेक्ट आता है। S helping verb, H V plus V first form and O. Helping verb इसमें कौन से इस्तेमाल होते हैं? Will and shall इस्तेमाल होते हैं। आई वी हो तो उसके साथ शेल आता है, he she it noun they you will हो तो यू हो तो उसके साथ विल आता है। सिर्फ आई और वी के साथ हम शेल का इस्तेमाल करेंगे। अब बुक से थोड़ा सा एक हम देख लेते हैं future indefinite tense. वैसे तो बहुत सारी बुक्स हैं, लेकिन मैंने इस बुक को इसलिए सिलेक्ट किया, ये मैं आपको हर वीडियो में बताती हूँ कि इसमें रूल्स की एक लंबी लिस्ट नहीं है और स्टूडेंट को सबसे डिफ़िकल्ट जो लगता है वो रूल्स को याद रखना, उनकी इम्प्लीमेंटेशन देखना, ये उनको डिफ़िकल्ट लगता है। इसलिए आप नोट करेंगे कि बहुत सारे स्टूडेंट जो हैं वो टेंसेस से भागते हैं और अगर उनको ये प्रैक्टिस के लिए दिए जाते हैं तो वो किसी और से सॉल्व करवा के ले जाते हैं या फिर रट्टा लगा के उसको सॉल्व करके ले जाते हैं, लेकिन एक्चुअल में उनके कंसेप्ट जो हैं वो इसी वजह से क्लियर नहीं होते क्योंकि हम एक लंबी लिस्ट उनको रूल्स की सिखाते हैं। देखिए ज़रा, इसमें कोई रूल नहीं है। फिर उसके बाद जो है वो प्रैक्टिस स्टार्ट हो गई है। इस टेंस में विल, शेल या विल के साथ वर्ब की पहली फॉर्म इस्तेमाल होती है। आई और वी के साथ बिलउमूम, शेल और बाकी के साथ विल इस्तेमाल करते हैं। अब मैंने यहाँ पर जो है वो कुछ टेंसेस जो हैं वो प्रैक्टिस के लिए लिखे हैं, चलें इनकी प्रैक्टिस करते हैं। पहला है मैं क्रिकेट खेलूँगा। मैं के साथ आई, आई, फिर इसके बाद सब्जेक्ट के बाद क्या आएगा? हेल्पिंग वर्ब, यानी शेल या विल, इन दोनों में से कोई एक। तो आई के साथ जो है वो हम शेल का इस्तेमाल करेंगे। आई शेल, पहली फॉर्म प्ले क्रिकेट, ठीक है। फिर इसके बाद हम इसको नेगेटिव में चेंज करेंगे तो हेल्पिंग वर्ब के बाद आई, मेन वर्ब से बिल्कुल पहले नॉट प्ले cricket. अब हम इसको इंट्रोगेटिव बनाएंगे। जब इंट्रोगेटिव बनाएंगे तो हम क्या करेंगे, हेल्पिंग वर्ब को सेंटेंस के शुरू में ले आएंगे। मींस शेल जो है वो शुरू में आ जाएगा। Shall I play cricket. अब जो थोड़ा कम्प्लेक्स सेंटेंस होता है उसमें इंट्रोगेटिव भी आता है और उसमें नेगेटिविटी भी आती है। तो इंट्रोगेटिव के हिसाब से हम हेल्पिंग वर्ब को शुरू में ले आएंगे, शैल। फिर उसके बाद हम अपने नेगेटिव को चेक करेंगे, उसकी अरेंजमेंट क्या है। Shall I not play cricket. यहाँ पर भी क्वेश्चन मार्क ऐड करना मत भूलें, क्योंकि इंट्रोगेटिव का पता ही क्वेश्चन मार्क से लगता है। फिर आगे है लड़कियां स्वेटर बुनेंगी, गर्ल्स बुनेंगी, तो ज़्यादा हैं इसलिए तो हम इसके साथ विल लगाएंगे। गर्ल्स will knit sweaters. ये यहाँ पे थोड़ी सी मिस्टेक हो गई, के आई निट, निट स्वेटर्स। अब इसको नेगेटिव में चेंज करेंगे, गर्ल्स will main verb से बिल्कुल पहले और हेल्पिंग वर्ब के बाद नॉट का इस्तेमाल करेंगे। They will not knit, के साइलेंट है, स्वेटर्स। ये हमारा हो गया नेगेटिव। और अब हम इसका इंट्रोगेटिव बनाएंगे तो इंट्रोगेटिव के हिसाब से आ, हमारा जो हेल्पिंग वर्ब है वो सेंटेंस के स्टार्ट में आ जाता है। Will girls knit क्वेश्चन मार्क ऐड होगा। और फिर इसके बाद वो हमारा कम्प्लेक्स है उसको करेंगे। विल गर्ल्स, ये मैंने ठीक लिखा था, बस ये थोड़ी कन्फ्यूजन की वजह से हो गया है क्योंकि मैंने खुद ही वीडियो बनानी होती है इसलिए थोड़ी मिस्टेक हो जाती है। We, uh, will girls not knit sweater, question mark जो है वो लास्ट पे ऐड करेंगे। ओके, फिर है उस्ताद अपने शागिर्दों की मदद करेंगे। टीचर्स, टीचर्स विल, मेन वर्ब से, अ, मदद करेंगे, हेल्प से पहले विल आएगा। टीचर्स विल हेल्प अपने, अब टीचर्स प्लस है, जमा है, ज़्यादा है, teacher will help their students. अब इसका हम नेगेटिव बनाएंगे। टीचर्स हेल्पिंग वर्ब के फौरन बाद not, teachers will not help their students. अब इसी का हम इंट्रोगेटिव बनाएंगे तो जो हमारा हेल्पिंग वर्ब है वो शुरू में आ जाएगा। Will teachers help their students, तो लास्ट पे क्वेश्चन मार्क जो है वो ऐड करेंगे। अब जो हमारा कॉम्प्लेक्स सेंटेंस होता है जिसमें नेगेटिविटी भी आती है और इंटरोगेटिव भी आता है, उसके हिसाब से will teachers not help their students. ये मैं लास्ट पे लिख रही हूँ, लास्ट पे क्वेश्चन मार्क जो है वो ऐड करेंगे। ये था जी future indefinite tense. और आपने राइटिंग को नहीं देखना क्योंकि मैंने एक हाथ से वीडियो बनानी होती है, सेल पकड़ना होता है, इसी वजह से मुझे थोड़ी सी डिफ़िकल्टी आती है। लेकिन पर्पस जो है वो आप लोगों को सिखाना है और एंड आई होप कि जो आपको टेक्निक्स स्ट्रेटजी आपको सिखाते हैं, आपके साथ शेयर करते हैं, वो आप उसको ज़रूर समझ लेते हैं, उसको समझ आपको ज़रूर आ जाती है। ये future indefinite tense था, इसमें सब्जेक्ट प्लस सब्जेक्ट शुरू में आएगा, हेल्पिंग वर्ब आएगा और वर्ब की पहली फॉर्म आएगी और लास्ट पे ऑब्जेक्ट आएगा। हेल्पिंग वर्ब इसमें विल और शेल होंगे और किसके साथ हम शेल लगाएंगे, आई वी होगा तो उसके साथ शेल लगाएंगे, बाकी जितने भी सब्जेक्ट होंगे उनके साथ हम विल का इस्तेमाल करेंगे। ओके जी, ये था हमारा future indefinite tense. अपना और अपने बच्चों का ख्याल रखिए और डिफ़िकल्ट एजुकेशनल इरा में अपने बच्चों की और अपनी लर्निंग को आसान बनाइए।